हेलो दोस्तों, मेरा नाम राहुल है। आज की वीडियो में हम सीखते हैं Active Directory में OU Nesting कैसे करते हैं। सो सिंपली हम अपने Active Directory एनवायरनमेंट में चलते हैं। ओके, सो सिंपली हम अपने Active Directory एनवायरनमेंट में सर्वर मैनेजर ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले, सबसे पहले हमें सबसे पहले यहाँ पे टूल्स पर क्लिक करते हैं। Okay, after that go to Active Directory users and computers. Okay, so हमारे सामने Active Directory users and computer का विजार्ड ओपन हो जाता है। इसके बाद हम, इसके बाद हम अपने, ए, अपने जो हमारा, जो हमारा Active Directory एनवायरनमेंट में डोमेन है उसको एक्सपेंड करते हैं। सो, यहाँ पर हम अपने Active Directory एनवायरनमेंट में अपने डोमेन TechLaptocare डॉट कॉम को एक्सपेंड करते हैं। सो, दोस्तों, सबसे पहले हम पिछली वीडियो में सीख चुके हैं कि अपनी Active Directory में OU क्रिएट करने के लिए सिंपली हम, सिंपली हम, अ, अपने डोमेन पर राइट क्लिक करते हैं and go to new and OU। Okay, so simply हम एक OU, OU क्रिएट कर लेते हैं। सो सिंपली हम एक OU क्रिएट करते हैं sales. Okay, so one OU create sales. Okay, so दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर product container from a accidental detection. So यहाँ पर टिक है, डिफॉल्ट टिक है। सो एक्चुअली हम, अ, OU क्रिएट कर रहे हैं। सो OU के अंदर ग्रुप यूजर्स होते हैं। सो OU को प्रोटेक्ट करना जरूरी होता है, इसलिए यहाँ पर डिफॉल्ट टिक है। सो इसके बाद यदि हम OU क्रिएट करते हैं टिक करने के बाद, सो OU प्रोटेक्टेड हो जाता है और इसको डिली-, डिलीट नहीं कर सकते हम। यदि इसको अनटिक कर देते हैं तो OU को डिलीट आसानी से किया जा सकता है और ओके पर क्लिक करते हैं। अब हम इसी OU के अंदर, इस सेल्स OU के अंदर एक और OU बनाना चाहते हैं, तो सिंपली हम OU, इस OU पर क्लिक करते हैं एंड सिंपली राइट क्लिक करते हैं and go to new and OU पर क्लिक करते हैं। सो हम सेल्स, सेल्स OU के अंदर सिंपली OU क्रिएट कर रहे हैं। सो मुंबई एक, ओके, सो हमने एक OU क्रिएट कर दिया है। सो दोस्तों एक और OU क्रिएट कर लेते हैं हम। ओके, सो सिंपली न्यू और OU दिल्ली।
Okay, one second. Okay, so यहाँ पे हम, यहाँ पे हमने OU के अंदर OU और यहाँ पे हम मुंबई, यहाँ पर भी OU, मुंबई OU के अंदर और OU की क्रिएट करते हैं और यहाँ पे हमने OU का नेम दे दिया south. One second, okay, and Mumbai OU के, के में हम एक और OU क्रिएट करते हैं नॉर्थ। सो दोस्तों, OU nesting क्या है? OU nesting सिंपली जब हम, जब अपन अपने डोमेन के अंदर, जब हम अपने डोमेन के अंदर OU क्रिएट करते हैं और उस OU के अंदर, OU के अंदर OU एंड OU के अंदर और OU क्रिएट करते हैं तो OU के अंदर OU क्रिएट करना ही नेस्टिंग कहलाता है। Active Directory में नेस्टिंग कहलाता है। और Active Directory में, Active Directory में जब, जब हम Active Directory इंस्टॉल करते, करते हैं तो हमारी डोमेन, तो हमारे डोमेन के ऊपर पहले से ही, पहले से ही domain domain control, controller OU पहले से ही क्रिएटेड होता है और हम इस प्रकार, इस प्रकार से हम OU nesting कर सकते हैं। OU के अंदर OU क्रिएट करना ही OU nesting कहलाता है। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने सीखा कि OU nesting क्या कहलाता है और इसका उपयोग क्यों किया जाता है। सो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू दोस्तों।